तो फ्रेंड्स, मैं पंकज चौरसिया और आप देख रहे हैं PK take video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि कैसे आप एक शॉर्ट वीडियो में आप अपने लॉन्ग वीडियो को प्रमोट कर सकते हैं या लॉन्ग वीडियो का जो वीडियो है उसका आप लिंक लगा सकते हैं। जैसे वीडियो होता क्या है कि जैसे आप शॉर्ट वीडियो बना रहे हैं, पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 करके ऐसे। अब उसमें होता क्या है कि एक मिनट में आपका वीडियो कभी पूरा एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं अपने जो भी वीडियो बना रहे हैं उसमें। तो उस वीडियो में आप अपने जो लॉन्ग वीडियो है उसका लिंक शॉर्ट्स वाला वीडियो में उसमें लिंक कैसे ऐड कर पाएंगे, तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। मैं इसमें यह भी बताऊंगा कि क्या आप किसी और चैनल के लॉन्ग वीडियो को आप अपने किसी और चैनल के शॉर्ट वीडियो में लिंक कर सकते हैं कि नहीं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। मैं इसमें पूरा बताया हूँ A to Z कि कैसे आप अपने शॉर्ट्स वीडियो में लॉन्ग वीडियो को ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर पुराने हैं तो बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि जितने भी आगे आने वाले वीडियो होंगे वो सबसे पहले आपको मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो दोस्तों, होता क्या है कि बहुत बार कि आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हैं, शॉर्ट्स में एक मिनट में आपका पूरा वीडियो हो नहीं पाता है तो उसका पार्ट बना देते हैं। तो आपको क्या काम करना होगा कि आप उसी को शॉर्ट वीडियो में बनाइए, लेकिन एक लॉन्ग वीडियो भी बनाइए और उस लॉन्ग वीडियो को आप शॉर्ट वीडियो में लिंक कर देंगे ताकि उस पर जो भी क्लिक करेगा तो उस लॉन्ग वाला वीडियो है उस पर चला जाएगा और उस वीडियो को आपको देख लेगा। तो वो कैसे करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको आना होगा अपने YT studio में। जब अगर आप फ़ोन से कर रहे हैं तो YT studio में चलते हैं और YT studio में चल के मैं बताता हूँ कि कहाँ पे वो आपको ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे नीचे सबसे नीचे कंटेंट करके एक ऑप्शन आएगा। कंटेंट में आएंगे तो यहाँ पे आप शॉर्ट वीडियो जो भी है, आप अगर आपके पास शॉर्ट वीडियो अपलोड करेंगे तो यहाँ पे शॉर्ट्स वीडियो का यहाँ पे ये दिखेगा। जैसे यहाँ पे सबसे ऊपर में आपको दिख रहा है वीडियो, शॉर्ट्स और लाइव और प्लेलिस्ट। तो आप शॉर्ट्स वीडियो पे चले जाएंगे। शॉर्ट्स वीडियो पे जाएंगे, मान लीजिए ये मेरे पास एक शॉर्ट्स वीडियो है तो इस पर क्लिक करता हूँ मैं। क्लिक करने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि इसमें लॉन्ग वीडियो का कहाँ से आप लिंक कर पाएंगे, ताकि जब भी कोई ये शॉर्ट वीडियो देखे और लॉन्ग वीडियो पर जाना चाहे तो उस पर क्लिक करके वो तुरंत जाके उस वीडियो को देख सकता है। तो यहाँ पर आप आएंगे और यहाँ पर पेंसिल वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जो पहले पहले जो शॉर्ट्स वीडियो आप लोग अपलोड करते थे और अभी जो शॉर्ट्स वीडियो में जो चीज़ें दिख रही है आपको, डिस्क्रिप्शन, पब्लिक और जो विजिबिलिटी और ऑडियंस और शॉर्ट्स यहाँ पे, और मोर ऑप्शन में भी जाके देखेंगे तो यहाँ पे केवल टैग के ऑप्शन दिखेगा कि आप टैग कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे आपको वो ऑप्शन दिखाई नहीं देगा। तो वो ऑप्शन कहाँ दिखाएगा, चलिए मैं बताता हूँ। इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना होगा, जो आप यूट्यूब चैनल आप जिस चैनल पे आप अपलोड करते हैं उसको क्रोम ब्राउज़र में ओपन करना होगा। आपके मोबाइल पे हो या सिस्टम पे हो या लैपटॉप पे हो, किसी भी सिस्टम में आप उसको क्रोम ब्राउज़र में ओपन करें। तो चलिए मैं इसको अभी इस फ़ोन वाला जो सिस्टम था इसको बंद करते हैं और आपको दिखाता हूं मैं लैपटॉप में कि कैसे उस जो YT studio को आप क्रोम ब्राउज़र में ओपन करेंगे। सेम प्रोसेस होगा जो मैं लैपटॉप में करूँगा वही चीज़ आपको मोबाइल में करना है, दोनों का प्रोसेस सेम है। तो मेरे पास इसमें क्रोम ब्राउज़र है नहीं अभी, तो मैं इसमें नहीं बता पाऊँगा, तो आपको लैपटॉप पर देखना होगा। और सेम प्रोसेस है, 1% भी उसमें इधर उधर नहीं जाना है। जैसे जैसे मैं इसमें बताऊंगा वैसे ही आपको वहाँ पे क्रोम ब्राउज़र में आपको जाना है और वैसे वैसे चीज़ें करनी है। तो चलिए मैं इसको बंद करता हूँ और आगे चल के लैपटॉप पे मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों मैं सिस्टम पे आ गया हूँ। सिस्टम पे आने के बाद ये ब्राउज़र ओपन करता हूँ। कोई भी ब्राउज़र हो, आपके पास कोई भी ब्राउज़र होना चाहिए। ब्राउज़र आने के बाद आप यूट्यूब ओपन करेंगे। यहाँ पे यूट्यूब मैं ओपन करता हूँ। यूट्यूब ओपन होने के बाद आप इसमें YT studio, जैसे मोबाइल में आप YT studio उसको मैनेज करने के लिए यूज़ करते हैं, वैसे ही यहाँ पे भी आप इस साइड आएंगे, इस साइड यहाँ पे तो यूट्यूब स्टूडियो करके ऑप्शन आएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज में यूट्यूब जो YT studio में आप मैनेज करते हैं सेम चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और ये यही चीज़ आप मोबाइल में करते हैं तो सेम ऐसे ही दिखेगा जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, अगर डेस्कटॉप मोड में मोबाइल को ओपन करते हैं तो। ठीक है, यहाँ पे आने के बाद कंटेंट पे चलते हैं। कंटेंट पे जाने के बाद आपको क्या करना होगा, शॉर्ट्स वीडियो जो भी आप अपलोड कर रहे हैं, आप शॉर्ट्स वीडियो पे पहले जाएंगे। जिस भी वीडियो पे आप अपना जो लॉन्ग वीडियो का लिंक है वो लगाना चाह रहे हैं, तो मैं चलता हूँ शॉर्ट्स वीडियो को कोई ढूंढता हूँ शॉर्ट्स वीडियो, क्योंकि मैं बहुत कम शॉर्ट्स अपलोड करता हूँ, तो मैं एक बार सर्च कर लेता हूँ शॉर्ट्स वीडियो। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि Canva pro free life time, यहाँ पे एक शॉर्ट्स वीडियो मैंने अपलोड किया था और यहाँ पे पेंसिल वाले बटन पे क्लिक करता हूँ। पेंसिल वाले बटन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे, इसी में यहाँ पे इधर साइड में आप यहाँ पे देखेंगे कि एक यहाँ पे रिलेटेड वीडियो करके एक ऑप्शन आ रहा है जो कि पहले नहीं आता था। ये रिलेटेड वीडियो वही है जो आप शॉर्ट वीडियो जैसे कोई स्वैप कर रहा है और उस पर आपका आ गया और उसी पे लिंक कर दिए हैं आप लॉन्ग वीडियो। तो यहाँ से कैसे करेंगे, यहाँ पे रिलेटेड वीडियो पे यहाँ पे पेंसिल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे जो भी इस वीडियो जो शॉर्ट वीडियो है उससे रिलेटेड वीडियो या कोई और वीडियो भी आप अपलोड करना चाहते हैं, लिंक करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। तो मैं शॉर्ट वीडियो पे ही कैनवा का ही एक और वीडियो है मेरे पास, तो वो अपलोड करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप उस वीडियो को अगर नाम से पता है तो आप सर्च कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे आपको जाके कहीं से सर्च कर, मतलब देख कर और उसको अपलोड करना होगा। तो मैं यहाँ पे कैनवा सर्च करता हूँ और देखता हूँ आता है कि नहीं।
तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दोस्तों कि कैनवा प्रो फ्री यहाँ पे दिख पा रहा है आपको। तो ये कैनवा से रिलेटेड ही वीडियो है, तो मैं इसको यहाँ पे ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जो कैनवा रिलेटेड वीडियो में आ रहा है कैनवा प्रो फ्री, मतलब ये अब वीडियो इस शॉर्ट्स वीडियो पे लिंक हो गया। मैं आगे चल के बताऊंगा कि कैसे कहाँ से आप देख पाएंगे। लिंक होने के बाद यहाँ से आप देख पा रहे हैं, ये थोड़ा सा कैमरा मैं इधर कर लेता हूँ और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि सेव करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे सेव कर देंगे। सेव करने के बाद होगा क्या कि जब भी अब ये वीडियो कोई भी देखेगा तो उसमें एक और लिंक आएगा नीचे। मैं अभी प्ले करके इसको दिखा देता हूँ ताकि और आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इसको मैं प्ले करता हूँ और आगे वीडियो में मैं बताता हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं पंकज चौरसिया। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये वीडियो मेरा जो शॉर्ट्स वीडियो है वो यहाँ पे प्ले हो चुका है और यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन टाइटल मैंने दिया था यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे शो हो रहा है। और जो लिंक, जो वीडियो का, जो लॉन्ग वीडियो का लिंक था वो कहाँ आपको दिख रहा है, यहाँ पे आप नीचे देख पा रहे हैं। यहाँ पे जैसे यहाँ पे ले जा रहा हूँ तो एक कर्सर है वो दिख रहा है, यहाँ पे चेंज हो जा रहा है, ठीक है। तो इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे, जो कैनवा प्रो फ्री यहाँ पे लिखा है, जैसे कोई यहाँ पे क्लिक करेगा तो वो लिंक कर देगा आपके लॉन्ग वीडियो पे। तो देख पा रहे हैं यहाँ पे जो लॉन्ग वीडियो है उस पर अब आ गया है। तो दोस्तों इस तरह आप भी अपने लॉन्ग वीडियो को शॉर्ट वीडियो के लिंक में ऐड कर सकते हैं। और दोस्तों रहा बात कि क्या आप इसमें जो आप शॉर्ट वीडियो था उसमें किसी और चैनल के वीडियो को लिंक कर सकते हैं क्या, तो चलिए उसको भी मैं बताता हूँ कि लिंक कर पाएंगे कि नहीं। इसको मैं कैंसिल करता हूँ और फिर से यहाँ पे चलते हैं, जो जहाँ से आप रिलेटेड वाला जो ऑप्शन देखे थे कि कहाँ से रिलेट कर पाएंगे, यहाँ से मैं अभी डिलीट करता हूँ फ़िलहाल। उसके बाद से फिर आगे के प्रोसेस को बताता हूँ कि किसी और चैनल के लॉन्ग वीडियो को आप ऐड कर पाएंगे क्या। तो चलिए मैं यहाँ पे चलता हूँ और कोई यूट्यूब वीडियो ओपन करता हूँ यहाँ पे और किसी का भी वीडियो को यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ ताकि ये आपको दिखा पाऊँ कि ऐड कर पा रहे हैं क्या। चलिए ये जो आप टेक्निकल इसरार सर हैं, इनके वीडियो को मैं यहाँ पे लिंक करने के आपको बता रहा हूँ कि कैसे लिंक कर पाएंगे, क्या ये हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ठीक है। ये आप वीडियो है, ये वीडियो को यहाँ से आप कॉपी करें लिंक को कॉपी करने के बाद यहाँ से आके आप सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे कंट्रोल V किया मैंने और वी करने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि नो मैच रिजल्ट फाउंड, मतलब यहाँ पे इसको कोई उससे रिलेटेड जो वीडियो था उसको मिला नहीं तो यहाँ पे लिख दिया। अब आप सोचेंगे कि यहाँ पे तो केवल टैग ही सर्च हो पाएगा, तो चलिए इसको टैग को भी कॉपी करके मैं सेम कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर दे रहा हूँ। यहाँ पे पेस्ट करने के बाद आप देख पा रहे हैं फिर से वही लिखा। इसमें दोस्तों अभी तक फ़िलहाल यही अपडेट है, न्यूज़ है कि आप किसी और वीडियो के, किसी और चैनल के वीडियो को लिंक नहीं कर पाएंगे। इसमें केवल आप अपना ही वीडियो, जो जिस चैनल पे आप अपना शॉर्ट्स वीडियो अपलोड कर रहे हैं उसी चैनल का लॉन्ग वीडियो ही अपलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों कैसा रहा ये वीडियो? अगर आपको अच्छी लगी हो ये वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अगर पुराने हैं तो बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा और इस वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं कल किसी और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।